हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Savjot और आप देख रहे हैं Multi Solutions चैनल। आज हम aloe vera ki kheti के बारे में बात करेंगे। aloe vera की जो खेती है ये अब सबसे ज़्यादा हो रही है, क्योंकि बहुत सारी national multinational companies aloe vera की जो खेती है वो इंडिया में करवा रही हैं और बहुत सारे किसान ये खेती कर रहे हैं। जो छोटे किसान हैं वो भी इसमें काफ़ी पैसे कमा रहे हैं। इस खेती में काफ़ी समस्याएं भी आती हैं, उसके बारे में आज हम बात करेंगे कि ये हम प्लांट कहाँ से लें, इसकी देखभाल कैसे करें, सारा प्रोसेस देखेंगे। इसकी क्या कीमत होती है और क्या हम इसका रेट होता है और कैसे हम इसको कर सकते हैं, उसके बारे में बात करेंगे। और इसमें मैं आपको एक कंपनी का नंबर दूंगा और ये भारत में अलग अलग राज्यों में किसानों से खेती करवा रहे हैं और उनसे जो तैयार माल होता है वो ले भी रहे हैं, तो आप उनसे संपर्क कर सकते हैं। अगर खेती करते हुए आपको कोई समस्या आती है तो ये कंपनी आपकी उसमें मदद भी करते हैं। अगर आप लोग इनसे पौधे लगवाना चाहते हैं तो मैं आपको बताता हूँ कि एक एकड़ में कितना कितने पौधे लगते हैं और कितना खर्चा आता है। लगभग बारह हज़ार पौधे एक एकड़ में लगते हैं। अगर हम चार रुपये पौधे का रेट लगाएं तो आपका अड़तालीस हज़ार रुपये एक बार का खर्चा आएगा पौधे लगाने का। और एक बार पौधा लगाने के बाद बारह महीने के बाद आपको पत्तियां तैयार मिलती हैं बेचने के लिए। ये एक पौधे से तीन से लेके पाँच किलो तक एक पौधे से निकलती हैं। और बाज़ार में इसको और बाज़ार में आपसे ये पत्तियां चार से पाँच रुपये प्रति किलो लेंगे। और एक एकड़ में से साठ टन यानी कि साठ हज़ार के जी ये पत्तियां निकलती हैं। अगर हम इसका रेट तीन रुपये भी रखें तो आप देखें साठ हज़ार गुना तीन, एक लाख अस्सी हज़ार रुपये आपको मिल जाएंगे पहली कटाई पे। एक साल में हम तीन बार इसकी कटाई कर सकते हैं और आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपको छः सात लाख रुपया प्रति एकड़ आपको एक साल में हो सकता है, मिल सकता है। और aloe vera से सिर्फ पत्ते ही नहीं निकलते, छोटे छोटे पौधे भी तैयार होते हैं, तो वो पौधे भी ये कंपनियां ले लेती हैं और उससे आपको अलग आमदन होगी।
अगर आप छोटे किसान हैं तब भी आप लाखों रुपया कमा सकते हैं। और आप ट्राई के लिए इनसे एक एकड़ में जे aloe vera के पौधे लगा कर देखिए, इनसे अच्छी तरह बात करें और इनको समझें, इनसे बातचीत करें, इनके सारा प्रोसेस समझें और उसके बाद अपने खेत में ये पौधे लगाएं और आप ज़रूर इससे लाखों रुपए कमा सकते हैं। हमने डिस्क्रिप्शन में इनका Contact नंबर दिया हुआ है, तो आप इनसे Contact कर सकते हैं। अगर आप aloe vera की खेती करना चाहते हैं, पैसे कमाना चाहते हैं तो आप ज़रूर सफल होंगे। लेकिन उससे पहले मैं एक रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग इसकी पूरी जानकारी लेके एक दो जगह से और भी जो किसान उगा रहे हैं उनसे भी बात करके इस खेती को करें और मुझे पूरी उम्मीद है आप इसमें ज़रूर सफल होंगे। लेकिन बात यह है कि आपको सारा प्रोसेस पता होना चाहिए और कंपनी से भी अच्छी तरह बात करें तो भी आप सफल हो सकते हैं। मुझे उम्मीद है दोस्तों आज की वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। थैंक्स।